इस बार आप देखेंगे कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी किसानों के लिए हमें एक एतिहासिक काम करने जा रहें आम तोर से एक नैशनल बजट होता है नैशनल बजट पार्लिमेंट में पेश किया जाता है रखा जाता है इस बार कॉंग्रेस पार्टी आएगी तो हमने कहा है एक बजट नहीं होगा, दो बजट होंगे, एक नैशनल बजट होगा और दूसरा किसान का बजट होगा उसमें किसान को शुरुआत में ही बता दिया जाएगा कि इस साल आपकी MSP इतनी बढ़ाई जाएगी, आपको मुवज़ा इतना मिलेगा, बीमा का आपको पैसा इतना मिलेगा, आपके खेट के पास हम इस प्रकार की फैक्टरी लगा रहे हैं, आपका इतना कर्ज़ा माफ आपने देखा होगा कि अले लंबानी ने 45,000 क्रों रुपे कर्जा लिया, वापस नहीं दिया, जेल से बाहर हैं, देखा आपने, निरभ मोदी 35,000 क्रों रुपे ले गया, जेल से बाहर हैं, मगर अगर आप हिंदुस्तान के किसी भी जेल में जाओ गया, आपको दिखेगा कि वहाँ पे किसी किसान ने 20,000 रुपे का कर्जा लिया, वापस ने दिया, उसको जेल में डाल दिया, किसान को 20,000 रुपे कर्जा ना लुटाने पे जेल में डाल देते हैं, और अने लंबानी को 45,000 क्रों ना लुटाने पे और पैसा देते हैं, वो जेल के बाहर बैटता ह हैं हमारे किसान जिनके अंदर होते हैं आपको यह सही लगता है आपको यह निया लगता है कि अधर लगता है न तो आप सुनिए हमने मैनिफेस्टों में लिख दी आये 2019 के बार क्या हूँ उत्तर प्रदेश हो कोई और प्रदेश हो हिंदुस्तान के किसी भी किसान को कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जाएगा अब देखिए हमने सबसे बात करके सबसे बात करके युवाओं से बात की किसानों से बात की मजदूरों से बात की मजदूरों ने हमें बोला देखिए सौ दिन का मनरेगा होता था कम पढ़ता है एक सो पचास दिन का दी तो हमने सबसे बात की और जो आपने हमें कहा हम करने जा रहे हैं नियाय योजना हिंदुस्तान की अर्फ्वेवस्ता को चालू करते के लाकों यवाओं को रोजगार देगा अब दूसरी तरब नहीं नमोदी आतें जूट बोलते हैं 15 लाक दो करोर रोध युवाओं को रोजगार किसानों को सई दाम और फिर करते हैं अनिलंबानी का काम बाइयों और बैनों वह आपके चोकिदार नहीं है किसान के घर के सामने अपने कभी चोकिदार देखा है मज़्दू के घर के जा में चोकिदार देखा है बेरोजगारी उवागि वा टरके समने चोकिदार देखा नहीं लंबानी के धर के साहिने चोकिदार देखा है इस चोकिदार है ना कॉंग्रेस पार्टी को लाओ हमारे यहां जो कैंडेडेट है का सो्थ इनको जताहो इक पुनिया जी को जिताओ, आप सबका दिल से बहुत बहुत भनेवाद, नमस्ते आप जहें